तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं dream11 एप्लीकेशन कैसे खेलते हैं, इस पर team कैसे बनाते हैं, team बना के कैसे कॉन्टेस्ट में पैसे लगाते हैं और पैसे लगा के कैसे हज़ार करोड़ रुपये विन करते हैं। तो आज की वीडियो में आप सभी को कंप्लीट नॉलेज देने वाले हैं, कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं dream11 एप्लीकेशन के बारे में। तो वीडियो के एंड तक जरूर वॉच करें। तो आइए देर न करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर में जाने के बाद सिंपली सर्च बार में हम dream11 ऐप लिख देंगे यहाँ पे और उसको सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद से जैसे आप सभी देख सकते हैं कि dream11 एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाता है। तो हमको क्या करना रहेगा, इसको डाउनलोड करना रहेगा, अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना रहेगा। तो डाउनलोड करने का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, तो डिस्क्रिप्शन से ज़रूर आप चेक करके वहाँ से डाउनलोड करें। तो डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके का आप सभी को इंटरफेस आएगा, यहाँ प्ले का ऑप्शन आएगा। अब हमको क्या करना रहेगा, प्ले वाला ऑप्शन पे क्लिक करना रहेगा। तो प्ले वाले ऑप्शन पे हमने जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि dream11 एप्लीकेशन का जो है कि होम पेज हमारे सामने खुल के आ गया है, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का आप सभी को दिखाई देता है। यहाँ पे जैसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे अलग अलग मैचेस आप सभी को दिखाई देंगे। और यहाँ पे इसके इंटरफेस की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे चार पांच तरह के आप जो है कि गेम खेल सकते हैं। इसमें cricket खेल सकते हैं आप, फुटबॉल खेल सकते हैं, बास्केटबॉल खेल सकते हैं, हॉकी खेल सकते हैं और बेसबॉल खेल सकते हैं। इस तरह से पांच गेम में आप जो है कि अपनी team बना के पैसे लगा के यहाँ से हज़ारों करोड़ पे विन कर सकते हैं। और ऊपर आप सभी देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में सबसे कॉर्नर पे जो है कि यहाँ पे प्रोफाइल का सेक्शन दिया हुआ है। इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप जैसे अपना प्रोफाइल बना लेंगे तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल दिखाता है। और राइट साइड में कॉर्नर पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप सभी को एक वैलेट का निशान दिखा रहा है। तो वैलेट के निशान पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपका जितना भी रिमेनिंग अमाउंट रहेगा, जो बैलेंस आपका इसमें रहेगा, आपने ऐड किया रहेगा, वो दिखाता है यहाँ पे। और यहाँ से ही आप जो है कि अगर ऐड कैश करना चाहते हैं, पैसे इसमें ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं यहाँ से। तो फिर हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आप सभी देख सकते हैं कि होम का सेक्शन दिया हुआ है। होम पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा इंटरफेस आप सभी को दिखाएगा। उसके बगल में माई मैचेस का ऑप्शन आता है, उस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो जितने भी हमने team बनाए रहेंगे, जिसमें पैसे लगाए रहेंगे कॉन्टेस्ट में, वो दिखाता है। और उसके बगल में रिवॉर्ड्स का एक ऑप्शन आ रहा है, उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके जो कि एप्लीकेशन पे उस टाइम जो भी रिवार्ड्स चलता रहेगा वो दिखाएगा यहाँ पे। और इस तरह से विनर वाले सेक्शन पे जाएंगे तो जितने भी dream11 एप्लीकेशन पे अलग अलग मैचेस में जो विनर रहेंगे वो विनर्स यहाँ पे आप सभी को दिखाता है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस है ये dream11 एप्लीकेशन का। अब यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि ऊपर जैसे हम आएंगे तो यहाँ पे ऐसे पहला जो cricket है, फर्स्ट गेम जो है कि cricket है, जो कि काफ़ी पॉपुलर है। और cricket पे ही बहुत सारे लोग जो है कि पैसे लगाते हैं, अपनी team बनाते हैं और काफ़ी बड़े बड़े अमाउंट जो कि यहाँ से विन करते हैं। तो हम cricket पे ही आप सभी को team बना के पैसे लगा के आप सभी को दिखाने वाला है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, cricket पे सिलेक्ट है, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। और जैसे यहाँ पे नीचे आप सिलेक्ट करते हैं, इसको स्क्रॉल करते हैं ऊपर की तरफ, तो यहाँ पे अलग अलग मैचेस आप सभी को दिखाई देते हैं। इवन जो आज के मैच होने वाले हैं और जो कल होने वाले हैं, जो परसों होने वाले हैं, जो शेड्यूल्ड हैं, वो सर सारे मैचेस यहाँ पे दिखाते हैं। हमारे इंडिया के भी जो मैचेस चल रहे हैं वो भी दिखाते हैं यहाँ पे, और वर्ल्ड के भी जो मैचेस चल रहे हैं यहाँ पे आप सभी को दिखाते हैं। तो जिस भी मैच पे आपको टीम बनाना है, क्रिएट करना है, पैसे लगाना है, हमको क्या करना रहेगा, सबसे पहले उसको सेलेक्ट करना रहेगा। जैसे यहाँ पे सबसे ऊपर आप सभी देख सकते हैं कि टॉप में ऊपर ही सबसे दिखा रहा है जी टी ट्वेंटी कनाडा का ये मैच है। हम इसी पे आप सभी को टीम बना के पैसे लगा के दिखाने वाले हैं। तो सिंपली क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। तो उस पर जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि एक नया इंटरफेस हमारे सामने खुल के आ जाता है। अब यहाँ पे जो है कि कॉन्टेस्ट का ऑप्शन आ जाता है हमारे सामने। यहाँ पे अलग अलग प्राइस पूल में अलग अलग कॉन्टेस्ट आप सभी को दिखाई देंगे। अब हमको क्या करना रहेगा, कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने से पहले अपना खुद का टीम बनाना रहेगा, ग्यारह प्लेयर्स का क्रिएट टीम करना रहेगा यहाँ पे। तो नीचे क्रिएट टीम का जो ऑप्शन आ रहा है, हम क्या करेंगे, उस पर क्लिक करके अपना खुद का टीम बनाएंगे। तो उस पर जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि एक नया इंटरफेस हमारे सामने खुल के आता है। अब यहाँ पे प्लेयर्स का ऑप्शन हमारे सामने आ जाता है। अब हमको क्या करना रहेगा, विकेट कीपर, बैट्समैन, ऑलराउंडर और जो है कि बॉलर्स को मिला के कंप्लीट चारों फॉर्मेट में से हमको ग्यारह प्लेयर्स यहाँ से सिलेक्ट करने रहेंगे, चूज करने रहेंगे। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि ऊपर क्रेडिट हंड्रेड जो है कि लेफ्ट हंड्रेड लिखा हुआ है। हमको जो है कि ग्यारह प्लेयर जो सिलेक्ट करने हैं वो हंड्रेड पॉइंट्स के अंदर ही सारे प्लेयर्स को सिलेक्ट करने हैं। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि ग्यारह जो कि कॉलम्स दिया हुआ है जो वाइट है, हम जैसे जैसे प्लेयर्स को सिलेक्ट करते जाएंगे वो जो है कि ग्रीन होता जाएगा। इस तरह से जब हम ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट कर लेंगे तो ये चारों जो कि ग्यारह जो कॉलम्स है वो टोटल ग्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने टीम का विकेट कीपर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक विकेट कीपर जो है कि सिलेक्ट कर लिया है। आप चाहें तो दो से तीन ऑप्शन इसमें रख सकते हैं। इस तरह से हम आ जाते हैं फिर से बैटिंग के सेक्शन पे। तो बैटिंग के सेक्शन पे आने के बाद सब हम क्या करेंगे, अपने टीम का जो है कि बैट्समैन सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि हमने जो है कि बैट्समैन सेलेक्ट कर लिया, तीन बैट्समैन हमने सेलेक्ट किया है। आप चाहें तो इसमें और भी ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम फिर क्या करेंगे, ऑलराउंडर के सेक्शन पे आ जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, अपनी टीम का ऑलराउंडर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से आप सभी देख सकते हैं कि हमने चार ऑलराउंडर जो कि सिलेक्ट कर लिया है। आप चाहें तो इसमें संख्या जो है कि कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, अपने टीम का बॉलर सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से हम क्या करेंगे, अपने टीम का जो है कि बॉलर सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि रैंडमली मैंने तीन जो है कि बॉलर्स को भी सिलेक्ट कर लिया है। अब हम अपने टीम का प्रीव्यू करना चाहेंगे तो नीचे जो प्रीव्यू का ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि हमारे टीम का प्रीव्यू कुछ इस तरीके का है। हमने एक विकेट कीपर को रखा हुआ है, तीन बैट्समैन लिया हुआ है, चार ऑलराउंडर लिया हुआ और तीन जो है कि बॉलर्स को लिया हुआ है। तो इस तरह से हम फिर बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद से हम क्या करेंगे, फिर से जो नीचे नेक्स्ट का बटन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि अब हमको अपनी टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपनी टीम का और कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि हमने कैप्टन को सिलेक्ट किया तो यहाँ पे टू एक्स लिख के आ रहा है। तो जो भी कैप्टन यहाँ पे जिसको हम बनाएंगे वो जितना भी रन स्कोर करेगा, जितने पॉइंट अचीव करेगा वो उसका दो गुना हो जाता है। और जिसको हम वाइस कैप्टन बनाएंगे, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं जब हम वाइस कैप्टन को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे तो वन पॉइंट फाइव एक्स लिखा हुआ है। इसका मतलब जितना भी जो है कि रन स्कोर करेगा हमारा वाइस कैप्टन, जितना पॉइंट अचीव करेगा उसका डेढ़ गुना हो जाता है। तो इस तरह से आप जब भी बनाएं कैप्टन और वाइस कैप्टन तो अच्छे प्लेयर्स को बनाएं, क्योंकि आपके टीम को विनिंग जोन में ले जाने के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन का रोल बहुत बड़ा होता है। तो इस तरह से हम कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करने के बाद से क्या करेंगे, जो नीचे सेव का बटन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आप सभी देख सकते हैं कि हमारा टीम जो है कि क्रिएट हो चुका है, टीम हमारा सेव हो चुका है। अब हमको अपना टीम देखना हो तो टीम का जो ऑप्शन आ रहा है ऊपर तीसरा वाला उस पर क्लिक करेंगे। उस पर जैसे हम क्लिक किए तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि हमारा टीम हमारे सामने आ गया है। अब हम इसको टीम को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा टीम जो है कि ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका पूरा टीम दिखाई देगा, आपने कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाया हुआ है और आपने ग्यारह प्लेयर जो कि किसको किसको सिलेक्ट किया हुआ है। तो इस तरह से हम फिर बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद से फिर आप सभी देख सकते हैं कि वही कॉन्टेस्ट वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। अब हमने जिस मैच पे टीम बनाया उसको सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे जिस भी कॉन्टेस्ट में हमको पार्टिसिपेट करना हो, जिसमें पैसे लगाना हो, उस पर हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ऊपर सबसे पहले ये अठहत्तर लाख का प्राइस पूल है। यहाँ पे जो है कि फर्स्ट प्राइस चार लाख है, छत्तीस रुपये सॉरी जिसका उनचास रुपये एंट्री फीस है। और उसके नीचे आप सभी देख सकते हैं कि चार लाख का प्राइस पूल है, उसमें जो कि फर्स्ट प्राइस बीस हज़ार रुपये है, इसका जो है कि एंट्री फीस उनतालीस रुपये है। इस तरह से अलग अलग प्राइस पूल में देख सकते हैं आप सभी के अलग अलग एंट्री फीस में आप सभी को बहुत सारे कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे आप सभी को कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाए अलग अलग प्राइस पूल में, अलग अलग एंट्री फीस में। तो आपको अपने बजट के हिसाब से आपको जिसमें पार्टिसिपेट करना, जिसमें पैसा लगाना है उसको सेलेक्ट करें। जैसे यहाँ पे मैं जो है कि यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं सेकेंड वाला जो है कि उनतालीस रुपये प्राइस पूल है, एंट्री फीस सॉरी, उसका जो है कि डिस्काउंट करके मुझे ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन में मिल रहा है। और इसका प्राइस भी चार लाख रुपये, इसका फर्स्ट प्राइस जो है कि बीस हज़ार रुपये है। मैं इस पर ही आप सभी को पैसा लगा के दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली हम क्या करेंगे, अब उस पर क्लिक करेंगे। तो उस पर जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि हमारा जो है कि एंट्री फीस दिखा रहा है कि उनतालीस रुपये है और ये जो है कि डिस्काउंटेड हमको एंट्री मिला हुआ है जो कि दस रुपये का, तो ये हमको उनतीस रुपये में पड़ रहा है। तो इस तरह से जो ज्वाइन कॉन्टेस्ट का ऑप्शन आ रहा है हम क्या करेंगे, उस पर क्लिक करेंगे।
तो उस पर जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि मैसेज आता है कि आप जो है कि सक्सेसफुली जो कि कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया आपने। अब हमको क्या करना रहेगा, देखना रहेगा हमने जिस कॉन्टेस्ट में पैसे लगाया है उसमें। तो सिंपली जो माई कॉन्टेस्ट का ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। तो इस तरह से आप सभी देख सकते हैं कि वो कॉन्टेस्ट हमारे सामने खुल के आ गया है, जो कि थर्टी नाइन रुपये हमने लगाया, उनतालीस रुपये और चार लाख का प्राइस पूल है। इसमें फर्स्ट प्राइस जो है कि बीस हज़ार रुपये है। तो इस तरह से आप बैक आ जाएंगे फिर। और अब जब लाइव मैच जब स्टार्ट हो जाएगा, मैच जब चलेगा, तो नीचे माई मैचेस का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे जो भी मैच चलेगा आपका लाइव जब स्टार्ट हो जाएगा तो यहाँ पे आपका स्कोर दिखाएगा और कौन सा प्लेयर कितना रन मार रहा है वो यहाँ पे आप सभी को दिखाएगा, और विनिंग जोन में आपकी टीम है या नहीं वो सब यहाँ पे दिखाता है। तो कुछ इस आसान स्टेप से जो है कि आप dream11 एप्लीकेशन खेल सकते हैं, इस पर टीम बना सकते हैं, पैसे लगा सकते हैं और हज़ारों करोड़ पे विन कर सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.